मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेकर आया हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सीएचओ और nursing officer के एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, तो चलते हैं अपन पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। बात करें यहाँ पर क्वेश्चन में, पहला क्वेश्चन में पूछा गया है primary role of aldosterone is. Aldosterone का प्राथमिक भूमिका है, ठीक है, जो एल्डोस्टेरोन है उसकी प्राथमिक भूमिका क्या है, यानी कि उसका प्राइमरी रोल क्या है। Conservation of sodium and promote excretion of potassium, conservation of potassium and promote sodium excretion, conservation of potassium and sodium promote excretion of sodium and potassium. तो यहाँ पर बात किया है किसका, एल्डोस्टेरोन का प्राइमरी रोल का। तो यहाँ पर कौन सा सही आंसर है दोस्तों, करेक्ट आंसर क्या है, यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है पहला वाला। देखो जो एल्डोस्टेरोन है, मैं आपको नॉलेज के लिए बता, बता देता हूँ, एल्डोस्टेरोन कहाँ से बनता है कि जो रीनल होती है, किडनी होती है, ठीक है, किडनी के ऊपर जो ग्लैंड होती है सुप्रा रीनल ग्लैंड, उसे हम सुप्रा रीनल ग्लैंड भी कह सकते हैं। और इससे बनता है क्या है, एल्डो एल्डोस्टेरोन। क्या बनता है इससे, एल्डोस्टेरोन। और इसका काम क्या है, ये क्या काम करता है कि ये सोडियम को रीअब्जॉर्प्शन कराता है और पोटेशियम को क्या कराता है, ये पोटेशियम को एक्सक्रिएट करवाता है। जो सोडियम है उसको रीअब्जॉर्प्शन कराता है और पोटेशियम को बाहर निकालता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बात कर लें यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन से, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, sub centre is renamed as, उपकेंद्र उपकेंद्र का नाम बदल दिया गया है। Health and science centre, health centre, health and wellness centre, health science treatment and palliative centre. तो जो सब सेंटर है उसका नाम क्या बदल दिया गया है, यहाँ पर सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे सही सही आंसर है वो है तीसरा वाला, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर, स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र। यानी कि ये नाम बदल दिया गया है। जो पहले सब सेंटर होता था, कौन कौन होते हैं, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होता है, ठीक है, फिर पीएचसी, फिर सॉरी सीएचसी और फिर पीएचसी, और इसके बाद में होता है सब सेंटर। क्या होता है, सब सेंटर। जानते हो ना कितनी पॉपुलेशन के ऊपर होता है, सीएचसी कितने पे होता है, ये होता है अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार पर, ठीक है, अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार पर होता है। और पीएचसी कितना होता है, बीस हज़ार से तीस हज़ार की पॉपुलेशन के ऊपर, और सब सेंटर तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन पर, ठीक है। तो जो सब सेंटर है इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया है, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर इसका नाम कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है तीसरा वाला। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, The procedure by which amniotic fluid is obtained for testing is, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा परीक्षण के लिए एमनियोटिक द्रव प्राप्त किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जिसमें हम एमनियोटिक फ्लूइड को निकालकर यानी कि टेस्टिंग करने के लिए काम में लेते हैं। Chorionic villus sampling, M amniocentesis, fetal blood sampling, none of these. तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है एमनियोसेंटेसिस। यहाँ वर्ड से ही पता लग रहा है कि सेंटेसिस यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड को निकालना। जो एमनियोटिक फ्लूइड है, एमनियोटिक फ्लूइड है उसको क्या है, उसका सैंपलिंग करके उसका परीक्षण करना है। इसमें दोस्तों क्या है, जैसे बच्चे के अंदर कोई कंजेनाइटल अबनॉर्मलिटीज हो या फिर क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटीज हो, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है एमनियोसेंटेसिस। जो एमनियोसेंटेसिस होता है ये 15 वीक्स के बाद में किया जाता है। ठीक है, ऑलमोस्ट कब के कब किया जाता है, ये 15 वीक्स तक किया जाता है, क्योंकि जब एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल होता है तभी तो इसको हम कर सकेंगे। और इससे हम chromosomal abnormalities, alpha feta protein और इनके लेवल चेक कर कर जो बच्चे के अंदर क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटी उसे पता लगाया जा सकता है। तो ये अपना है दूसरा वाला करेक्ट आंसर है। बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे पूछा है the diagnosis test of malaria include all except. Question काफी इंपॉर्टेंट है। मलेरिया के नैदानिक परीक्षण में सभी को छोड़कर शामिल है। ठीक है, यानी कि यानी सभी में एक को छोड़कर, यहाँ पर एक आ जाएगा, एक है ना, एक को छोड़कर शामिल है। यानी कि कौन सा ऐसा टेस्ट है जो मलेरिया के लिए अपन नहीं करते हैं, मलेरिया की जांच के लिए। ठीक है, rapid diagnostic test, serological test, microscopic test, haemoglobin test. तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? यहाँ पर सही आंसर है वो है हीमोग्लोबिन टेस्ट। देखो हीमोग्लोबिन टेस्ट मलेरिया के नहीं लिए नहीं करते हैं, इसको किसके लिए करते हैं? अनीमिया के लिए। किसके लिए? अनीमिया के लिए। और बाकी जितने भी टेस्ट हैं इनको अपन किसके लिए करते हैं? मलेरिया के लिए। तो यहाँ पर जो सही आंसर था अपना वो कौन सा है अपना, यहाँ पर चौथा वाला सही आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया है, मैंने भी कई बार आपसे बता दिया है। Mode of transmission of hepatitis C, hepatitis C के संचरण किसके द्वारा होता है? Faecal oral, droplet nuclei, contaminated blood, none of these. तो यहां पर सही आंसर क्या है?
बात करें किसकी, हेपेटाइटिस सी की, तो यहाँ पर सही आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा कंटामिनेटेड ब्लड, यानी कि जो कंटामिनेटेड ब्लड है यानी इन्फेक्टेड ब्लड है, इन्फेक्टेड ब्लड से ही किसका ट्रांसमिशन होता है, हेपेटाइटिस सी का। जो हेपेटाइटिस सी है वो किससे होता है, इन्फेक्टेड ब्लड से। अगर बात करें फीकल ओरल रूट की, तो इससे जो ट्रांसमिशन होता है वो होता है हेपेटाइटिस, किसका होता है, हेपेटाइटिस ए का, ठीक है, हेपेटाइटिस ए का होता है मल और मुख द्वार द्वारा, ठीक है। यहाँ पर ड्रॉपलेट से नहीं होता है, तो अपना जो सही आंसर है वो कौन सा होगा, कंटामिनेटेड ब्लड द्वारा, ठीक है। इसे पोस्ट ब्लड ट्रांसफ्यूजन हेपेटाइटिस के नाम से भी जानते हैं, किसे, हेपेटाइटिस सी को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है which one of the natural method of family planning, परिवार नियोजन की कौन सी एक प्रकृति, प्राकृतिक विधि है, ठीक है, परिवार नियोजन की कौन सी एक प्राकृतिक विधि है। BBT, tracking changes in cervical mucus, BBT and tracing changes in cervical mucus, none of these. तो यहाँ पर कौन सी है, सही आंसर क्या रहेगा, सही आंसर है यहाँ पर तीसरा वाला। देखो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन तीसरे वाले ऑप्शन में दोनों को दे रखा है BBT and tracing changes in cervical mucus. BBT का मतलब क्या होता है, बेसल बॉडी टेम्परेचर, और ट्रेसिंग सर्वाइकल म्यूकस चेंजेज का मतलब यानी कि जब एग निकलता है, यानी कि जब ओवम रप्चर होता है उस टाइम पर म्यूकस होती है, जो सर्विक्स की जो म्यूकस होती है वो क्या है, वो क्या है कि जो सर्विक्स की म्यूकस के अंदर चेंजेज आते हैं, या हम इसे फर्न टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, जो यानी कि उस टाइम पे जो म्यूकस होती है वो फर्न लाइक अपीयर होती है, ठीक है, और बॉडी का टेम्परेचर को हम चेक कर कर ओवुलेशन का पता लगा सकते हैं, इसलिए इसे हम नेचुरल फैमिली प्लानिंग मेथड के नाम से इसे अपन जानते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है the most common method of micro organism transfer from one person to another person in hospital setting is prevented by. अस्पताल सेटिंग में एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति में सूक्ष्म जीव स्थानांतरण का सबसे आम तरीका रोका जा सकता है, ठीक है। कहने का मतलब है यानी कि जो सूक्ष्म जीव में माइक्रो ऑर्गेनिज्म है एक दूसरे से ट्रांसमिशन होने से बचाने के लिए कैसे रोका जा सकता है। Washing hand thoroughly and frequently, disinfected instrument in special solution, filtering in air in hospital, changing bed linen daily. तो क्या है यहाँ पर सही आंसर?
यहाँ पे फ्रेंड्स जो सही आंसर होगा वो होगा अपने यहाँ पर पहला वाला। देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है, ये कई एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है हैंड वॉशिंग। अगर आप हैंड वॉशिंग कर रहे हो तो हैंड वॉशिंग अगर कर रहे हो तो इससे हम क्या है, इन्फेक्शन को, जो क्रॉस इन्फेक्शन है उसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं, उससे हम प्रिवेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है पहला वाला। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है when a pulse rate is irregular it is the best count the. ठीक है, जब पल्स रेट अनियमित हो तो बेस्ट काउंट कैसे करते हैं, यानी कि किसी की पल्स रेट अनियमित हो तो उसे हम कैसे काउंट करेंगे। Apical pulse rate full one minute, radial pulse for thirty second, radial pulse for full minute, apical pulse for thirty second. तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे सही आंसर है वो है apical pulse for full minute. यदि कोई पेशेंट की जो हार्ट रेट है वो क्या है, अनियमित है, तो हम उसके लिए एपिकल जो पल्स होती है, यानी कि जो छाती पे यहाँ पे पल्स ली जाती है, उसे हम पूरा एक मिनट तक कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, aganglionic disease of intestinal tract which causes inadequate motility is term as. ठीक है, एगैंग्लियोनिक बीमारी जिसमें आंतों की हलचल कम हो जाती है उसे कहा जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई एग्जाम में पूछा गया है। Hirschsprung disease, Crohn's disease, diverticular disease, ulcerative colitis. तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो सही आंसर है वो है हिस्प्रिंग्स डिजीज। देखो दोस्तों ये यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, एगैंग्लियोनिक डिजीज की। तो एगैंग्लियोनिक डिजीज यानी कि इसे हम जो हिस्प्रिंग्स डिजीज होता है इसे हम मेगा कोलन के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं इसे, मेगा कोलन के नाम से भी अपन इसे जानते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या होता है कि जो इंटेस्टाइन होती है, ठीक है, जो इंटेस्टाइन होती है वो क्या है, फूल जाती है, एक जगह पर फूल जाती है। जैसे इंटेस्टाइन फूल जाती है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर किसके, नर्वस सिस्टम के, जो नर्वस सिस्टम होता है उसके गैंग्लियंस नहीं होते हैं। क्या नहीं होते हैं इसमें, गैंग्लियन नहीं होते हैं। गैंग्लियन यानी कि जो इसको कमांड दे सके, इसलिए हम इसे एगैंग्लियोनिक डिजीज के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, पहले भी कई बार पूछा जा चुका है। The brain region which is responsible for coordination of voluntary muscles movement and posture and balance. मस्तिष्क का, अ, मस्तिष्क क्षेत्र जो स्वैच्छिक पेशी आंदोलन, मुद्रा और संतुलन के समन्वय के लिए जिम्मेदार है, तो कौन सा उसके लिए जिम्मेदार है?
Medulla oblongata, spinal cord, cerebral cord cortex और सेरेबेलम। तो मैंने इस क्वेश्चन को वैसे आपको कई बार बता दिया है, तो यहाँ पर सही आंसर कौन सा होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है सेरेबेलम। देखो ब्रेन का जो मैं आपको यहाँ पर डायग्रामेटिक तरीके से आपको मैं बताता हूँ ब्रेन कैसा होता है कि ये ऐसा ब्रेन होता है, ठीक है, और ये यहाँ से ऐसा ब्रेन होता है और ब्रेन का ये यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड होता है, ठीक है, और इसके अंदर ये यहाँ पर ऐसा ब्रेन होता है और यहाँ पर जो पोस्टीरियर एरिया होता है तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होता है, इसे कहते हैं अपन क्या कहते हैं, ये तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स हो गया और ये है सेरेब्रम, से, सॉरी सेरेबेलम, क्या है ये सेरेबेलम, ठीक है, ये है सेरेबेलम, कौन सा वाला, ये वाला पार्ट, और ये है सेरेब्रम, ठीक है, समझ में आ गया सेरेब्रम, और ये यहाँ पर है मेडुला ऑब्लांगेटा। तो ये जो ब्रेन का पार्ट है, तो ये जो वाला पार्ट है ये कंट्रोल करता है बॉडी पोस्चर और बैलेंस को, ठीक है। आप तो ऐसे याद रखो कि बेलम आ रहा है यानी कि बेलम यानी बैलेंस, ठीक है, तो यानी कि बैलेंस कौन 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 कंट्रोल करता है, सेरेबेलम। और ये सेरेब्रम की बात करें तो ये, अ, जो रीजनिंग, थिंकिंग और ये सारी एक्टिविटीज़ के ऊपर कंट्रोल करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बात करें यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की, complication ventricular septal defect are as follows except, ठीक है, वेंट्रिकुलर विकृति का कौन सा कॉम्प्लिकेशन है सिवाय एक के, ठीक है। यहाँ पर बात करें किसकी, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट की, तो इसका एक, एक मतलब तीन तो इसके कॉम्प्लिकेशन है और एक इसका कॉम्प्लिकेशन नहीं है। तो यहाँ पर endocarditis, pulmonary hypotension, cerebral palsy, heart failure. तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सही आंसर है वो है सेरेब्रल पाल्सी। देखो बात कर रहे हैं किसकी, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट की। तो वेंट्रिकुलर जो सेप्टल डिफेक्ट की बात करें अपन, तो ये हार्ट है और हार्ट के अंदर क्या होता है, वेंट्रिकल्स होते हैं, ठीक है, हार्ट के अंदर क्या होते हैं, वेंट्रिकल्स होते हैं। तो अगर बात करें अपन यहाँ पर वेंट्रिकल की, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट की, तो जो अगर इन दोनों के बीच में डिफेक्ट है, तो यानी कि जो हार्ट है इसके बीच में अगर डिफेक्ट है तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हो सकती है, इन दोनों के बीच में अगर डिफेक्ट है तो उसकी वजह से एंडोकार्डाइटिस भी हो सकता है, उसकी वजह से पल्मोनरी हाइपरटेंशन भी हो सकता है, लेकिन सेरेब्रल पाल्सी नहीं होगा और हार्ट फेलियर भी हो सकता है। सेरेब्रल पाल्सी किसकी वजह से होता है, जो सेवन क्रेनियल नर्व होती है, सेवन नंबर की जो क्रेनियल नर्व होती है, क्रेनियल नर्व, उसके कंप्रेशन होने की वजह से क्या होता है, सेरेब्रल पाल, सॉरी सेरेब्रल यहाँ पर सॉरी उसकी वजह से तो बेल्स पाल्सी होता है, मैं आपको थोड़ा सॉरी इसके लिए, सेरेब्रल पाल्सी अलग होता है। इसमें अंदर क्या होता है, जो, आ, जो मोटर न्यूरॉन्स होते हैं वो डैमेज होने लगते हैं सेरेब्रल पाल्सी के अंदर। यहाँ पर मैं आपको गलत बता दिया मैंने थोड़ा सा, तो यहाँ पर जो सेवन इसमें बेल्स पाल्सी में होता है ये सेवन क्रेनियल नर्व, तो इसके अंदर मोटर न्यूरॉन डैमेज होते हैं किसमें, सेरेब्रल पाल्सी के अंदर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
बात करें अपन refrigerated breast milk should not be used if it is beyond, ठीक है, कितने समय बाद स्तन दूध रेफ्रिजरेटर में रखा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए? 2 मंथ्स, 2 वीक्स, 48 आवर्स, 1 वीक्स। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पर सही आंसर है वो है 48 आवर। तो 48 आवर के बाद भी अगर रेफ्रिजरेटर में कौन सा रखा है, ब्रेस्ट मिल्क, या काउ मिल्क की बात नहीं कर रहे हैं अपन, जो ह्यूमन का जो मिल्क होता है, ह्यूमन जो मिल्क होता है उसकी बात कर रहे हैं अपन। तो ब्रेस्ट मिल्क अगर 48 आवर्स के बाद में हमें यूज नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या था, यहाँ पे क्वेश्चन में compression of facial nerve in temporal bone will lead to, ठीक है, चेहरे की तंत्रिका तंत्र में टेम्पोरल हड्डी पर दबने की वजह से होता है। देखो ये क्वेश्चन अभी मैंने आपको मैं थोड़ा सा सेरेब्रल पाल्सी में बता रहा था, तो मैं यहाँ पर चलते हैं अपन। यहाँ क्या है, meningomyelocele, Guillain Barre syndrome, Bell's palsy, multiple sclerosis. तो यहाँ पर जो है क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर सही आंसर है वो है बेल्स पाल्सी। देखो अभी मैंने आपको मैं बता रहा था ना, जो ये बेल्स पाल्सी होता है उसकी वजह से, ठीक है, सेरेब्रल पाल्सी नहीं होता। सेरेब्रल पाल्सी से क्या होता है, मोटर न्यूरॉन डैमेज होने की वजह से होता है, और बेल्स पाल्सी किसकी वजह से होता है, सेवंथ क्रेनियल नर्व, जो सेवंथ क्रेनियल नर्व होती है, सेवंथ क्रेनियल नर्व होती है, इसके कंप्रेशन होने की वजह से ये कंप्रेस हो जाती है, ठीक है, ये कंप्रेस हो जाती है और इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से होता है बेल्स, बेल्स पाल्सी, ठीक है। क्या होता है इसे, इसकी वजह से बेल्स पाल्सी। बेल्स पाल्सी का मैं इमेज आपको दिखा देता हूँ। आदमी का क्या होता है, ऐसे टेढ़ा मुंह हो जाता है, जैसे टेढ़ा मुंह हो जाता है, एक तरफ, एक तरफ मुंह हो जाता है, ठीक है, ऐसे टेढ़ा मुंह हो जाता है बेल्स पाल्सी में, ठीक है, बेल्स पाल्सी ऐसे हो जाती है, टेढ़ा मुंह हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है तीसरा वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, inflammatory exudative phase of wound healing will last for twenty, यानी कि जो इन्फ्लामेटरी फेज होता है किसका, वुंड हीलिंग का, वो कब तक रहता है? 21 days to one two month, 5 to 20 days, 1 to 4 days और 1 ईयर। तो इसका होता है 1 टू 4 डेज। 1 टू 4 डेज तक क्या होता है, 1 टू 4 डेज तक जो वुंड है उसके अंदर इन्फ्लामेशन होता है, उसके बाद में उसमें हीलिंग स्टार्ट हो जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, characteristic of lochia rubra is, lochia rubra की विशेषता है foul odour, yellow white Bloody with fishy odour, pink brown with fishy odour. तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है ब्लडी विद फिशी ओडर। देखो रूब्रा का मैंने आपको पहले बताया था, इसका रेड कलर होता है। कैसा होता है इसका? रेड कलर होता है। तो इसके अंदर क्या होता है? ब्लड कंटेंट पाए जाते हैं, ठीक है। पिंक इसका कलर नहीं होता है। तो यहाँ पर है वो है ब्लडी विद फिशी ओडर। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद।